किसान साथियों नमस्कार, आपका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, ये मैंने पनीरी बोई हुई है, पंजाब में इसे पनीरी कहते हैं। ये अट्ठारह बीज है जो मैंने पूसा से मंगवाया था। और ये मेरा खेत देखिए, इधर को पूरा देखिए, ये साढ़े चार एकड़ का खेत है पनीरी समेत वहाँ का। मैं धान किस प्रकार लगा रहा हूँ, जिसे यहाँ पर जीरी बोलते हैं, किस प्रकार लगा रहा हूँ, आज आपके साथ वो साझा करूँगा। आपको याद होगा कि मैं trichoderma, pseudomonas, bacillus subtilis, mycorrhiza का प्रयोग करता हूँ और उसमें क्या सावधानी लेता हूँ और कब कब इसमें मैं जो कीटनाशक है, जैविक कीटनाशक है, उनका प्रयोग करूँगा, तो ये भी एक सीरीज होगी। और अगर आपने अभी तक धान नहीं लगाया है तो इस सीरीज को फॉलो करिए। आप इसे छोटे से एरिया में, थोड़े एरिया में, जो दस एकड़ लगाते हैं वो एक एकड़ में प्रयोग करें, जो पाँच बीघा लगाते हैं वो एक बीघा में प्रयोग करें, आपको मिलेंगे आश्चर्यजनक परिणाम। किसान साथियों, जब मैंने ये पनीरी बोई थी, पहले इसकी बात करते हैं। इस पनीरी में मैंने क्या किया था कि पहले बुहाई कराई अच्छी तरह दो तीन बार, और फिर इसमें लेवल करवाया पूरे खेत में। उसके बाद मैंने इसमें चार ट्रॉली प्रति एकड़ के हिसाब से इसमें खाद डलवाया। खाद डलवाने के बाद मैंने इस हिस्से में एक बैग लिया ऑर्गेनिक मैन्योर का, जिसे हम मैं बोन मील कहता हूँ अक्सर, आपने कई बार देखा हो। मैंने उस एक बैग में एक पैकेट 250 ग्राम trichoderma, एक पैकेट pseudomonas, एक पैकेट bacillus subtillis, इन तीनों को मिलवाया और इस खेत में बिखेरवा दिया। बिखेर कर इसमें टीलर निकलवाया और फिर मैंने साथ के साथ इसमें पानी दिवा दिया। पानी देने के बाद मैंने इसमें जो जीरी जो थी, बीज था, उसको एक दिन पहले भिगो कर रख दिया था। जब मैंने उसको 11 बजे निकाला अगले दिन, तो मैंने उसको थोड़ा छाया में रखा और उस पर मैंने डलवाया ह्यूमिक एसिड और सागरिका का घोल, हल्का सा छिड़काव किया और उसके बाद उस पर हल्का सा mycorrhiza लगवाया। उसके बाद उसे दो तीन घंटे मैंने रख दिया छाया में और उसके बाद इसको बो दिया। आप देखिए कितनी अच्छी पनीरी जमी हुई है। अभी तक इसमें और कुछ नहीं किया है। कल हमने इसमें थोड़ा सा यूरिया का छिड़काव किया है। ये हमने पाँच जून को बोई थी और हमारा इरादा है कि हम एक से दो तीन जुलाई तक हम इसमें ये धान लगा दें। किसान साथियों, ये जो मेरा दूसरा कार्य है, ये जो खेत है, इसमें पूरा लेवलिंग कराया मैंने और लेवलिंग कराकर इस पूरे खेत में मैंने अच्छी तरह चार ट्रॉली पर एकड़ के हिसाब से मैंने खाद डलवाया, जो मैं खाद कंपोस्ट तैयार करता हूँ, आप लोगों को दिखाया भी था मैंने।
उस खाद को मैंने इसमें डलवाया और अच्छी तरह फैलवा दिया, टीलर से मिक्स कराया और फिर पानी दे दिया। अभी इसमें और कुछ नहीं किया। आप देखिए ये पानी दिया गया। जैसे ही मेरे अमरूद भर जाएंगे और दूसरे खेत भी भर जाएंगे तो तीन चार दिनों बाद मैं इसमें फिर पानी दिलाऊंगा। इस पानी देने से क्या होगा कि इसमें अच्छी तरह माइक्रोब्स पैदा होंगे और जो घास है, जितनी भी वीड है, वो उग चुकी होगी। और जब मैं इसमें धान लगाऊंगा या जीरी लगाऊंगा तो उस टाइम इसको मैं पानी में हल चलाऊंगा और इधर से उखाड़ कर ये जीरी लगाऊंगा। उसके लिए आपको क्या काम करना है, जब आप इसमें जुताई करेंगे, वो जीरी के लिए इसमें हमारी तरफ कूल काटना कहते हैं, इधर इसमें पानी में जो रोटावेटर चलाते हैं, उससे पहले एक बैग या एक क्विंटल अच्छा भुरभुरा खाद ले लीजिए। कोई भी खाद ले लीजिए, कंपोस्ट ले लीजिए, आप बोन मील ले लीजिए, नीम की खली कुछ भी ले लीजिए, उसमें मिलाइएगा प्रति एकड़ के हिसाब से एक पैकेट trichoderma, एक पैकेट pseudomonas, एक पैकेट bacillus subtillis और एक पैकेट जो भी जिसकी मात्रा जिस कंपनी का लेंगे उसकी संस्तुतित हो mycorrhiza. क्या लेना है आपको? एक पैकेट trichoderma, एक पैकेट pseudomonas, एक पैकेट bacillus subtillis और आवश्यकता अनुसार mycorrhiza. इन सबको उस खाद में मिलाकर और आप पूरे खेत में बिखेर दीजिए। जब आप बिखेर देंगे तो उसके बाद इसकी कूल काटिए, यानी इसमें रोटावेटर चलाइए पानी भरकर। उसके बाद आप देखना उसके ठीक 25 से 26 दिन बाद या एक महीने बाद आप देखना कि जिसमें ये चारों चीज़ आपने डाली थी उसकी जड़ों का विकास कितना हुआ है और जहां ये चीज़ नहीं डाली किसी ने उसकी जड़ों का विकास कितना हुआ है। ये जो मैंने trichoderma, pseudomonas और bacillus subtillis बताए हैं, ये एक तरह से प्लांट ग्रोथ प्रमोटर का भी काम करता है। जो bacillus subtillis बहुत अच्छा ये बैक्टीरिया है। आपको इन तीनों से बहुत सारी फंगस से सुरक्षा मिलेगी और जब जड़ में कोई बीमारी नहीं होगी तो इसकी बढ़वार बहुत अच्छी होगी। तो किसान साथियों, इस जीरी की भी मैं एक सीरीज बना रहा हूं, इसका भी सीरीज में ही नंबर होगा, जैसे पॉइंट वन मान लीजिए इसका नंबर है 421, तो ये आज की वीडियो होगी 421.1।
इसके बाद जब मैं जीरी लगाऊंगा तब भी मैं आपको दिखाऊंगा, और उसके एक महीने बाद जैसे जैसे मैं चलूँगा आप भी चलिएगा, और मैं दिखाऊंगा कि कम से कम कम से कम आपके पेस्टिसाइड की मात्रा 50% कम हो जाएगी। मैं तो बिल्कुल बिना पेस्टिसाइड के धान उगा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पहली बार है, इस ज़मीन की मिट्टी मैंने भेज दी है। अगली वीडियो में ये भी दिखाऊंगा कि उस मिट्टी की रिपोर्ट क्या आई है। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति जीरी पर, यानी धान पर। आप थोड़े से एरिए में, आप चाहे इसे आधा बीघा में करिए, बहुत थोड़ी जगह में करिए, कर कर देखिए और अंतर दे करिए। ये मेरा पिछले तीन साल का जीरी और गेहूं उगाने का जो अनुभव है, जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।